सब्सक्राइब कीजिए hashtag Hindi YouTube channel को और दबाइए बेल आइकॉन को ताकि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।
टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी का कहना है कि बढ़ती उम्र के कारण अपनी फिटनेस पर ज्यादा फोकस करना पड़ता है। उन्होंने कहा, जब मैंने टेस्ट क्रिकेट से सन्यास लिया तब से फिटनेस की बातें शुरू हुई। जब बात आईपीएल की है तो जब हम टीम के साथ बैठते हैं तब मैं मन बना चुका होता कि मुझे टॉप ऑर्डर में उतरना होगा, क्योंकि उम्र के लिहाज से यदि मैं निचले क्रम में लूंगा तो काफी मुश्किलें होंगी। वहीं अफगानिस्तान के खिलाफ टेस्ट से पहले दिनेश कार्तिक ने MS Dhoni की तारीफ की है। उन्होंने कहा, मैं लगातार अच्छा प्रदर्शन नहीं कर सका। धोनी जैसे खिलाड़ी से प्रतिस्पर्धा थी। वहां भारत के सर्वश्रेष्ठ cricket कप्तानों में से एक बने और वर्ल्ड cricket पर अपने प्रदर्शन की छाप छोड़ी। कार्तिक ने कहा, मैंने अपना स्थान किसी आम क्रिकेटर के लिए नहीं गंवाया। धोनी खास थे और मैं उसका बहुत सम्मान करता हूं। गौरतलब है कि अफगानिस्तान के विकेटकीपर मोहम्मद शहजाद ने सिर्फ अपनी आक्रामक बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं, बल्कि निजी जीवन में भी वे बिंदास है। शहजाद भी MS Dhoni के बहुत बड़े प्रशंसक हैं और वे कई बार इसका खुलकर इजहार भी कर चुके हैं। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि जब भी उन्हें मदद की जरूरत होगी तो धोनी ने उन्हें सलाह दी है। साथ ही शहजाद ने बताया कि उनके पसंदीदा कलाकार अजय देवगन और शाहरुख खान है। वहीं कैप्टन कूल महेंद्र सिंह धोनी आजकल अक्सर अपनी बेटी के साथ दिख जाते हैं, चाहे वह मैदान में हो या मैदान से बाहर। धोनी ने एक कार्यक्रम में बेटी जीवा के बारे में खूब बातें कहीं। उन्होंने बताया, मुझे नहीं पता कि मैं क्रिकेटर के रूप में बदला हूं या नहीं, लेकिन हां, जीवा के आने के बाद एक इंसान के रूप में जरूर बदलाव आया है, क्योंकि बेटियां अपने पिता के बेहद करीब होती है। मैंने उसके साथ शानदार समय बिताया। दोस्तों इस वीडियो पर आपकी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।